अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel the foodie lodge. अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आज की इस वीडियो में हम बना रहे हैं super crispy chicken burgers. Recipe start करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने लिए हैं दो अदद चिकन ब्रेस्ट, सोया सॉस एक खाने का चम्मच, चिली सॉस एक खाने का चम्मच, सफ़ेद सिरका एक खाने का चम्मच, मस्टर्ड पेस्ट एक चाय का चम्मच, नमक आधा चाय का चम्मच या हस्ब ज़ायका। नमक हमने इसमें कम ही शामिल किया है क्योंकि हमने इसमें सोया सॉस भी ऐड किया है और उसमें भी थोड़ा नमक होता है। काली मिर्च पाउडर तीन चौथाई चाय का चम्मच। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ज़्यादा बेटर यही है कि अगर आप पहले मैरिनेशन के अज्जा को मिक्स कर लें और फिर उसमें चिकन ब्रेस्ट को कोट कर लें। चिकन को अच्छी तरह से मिक्स कर लें और फिर इसको मैरिनेशन के लिए आधे घंटे के लिए रख दें। आधे घंटे के बाद आप कोटिंग करने के लिए सबसे पहले लें प्लेट में हस्ब ज़रूरत ठंडा पानी और दूसरी प्लेट में लें हस्ब ज़रूरत मैदा। ये अब हमने लिया है मैरिनेटेड चिकन। चिकन को अब हम कोट करेंगे। सबसे पहले हम चिकन ब्रेस्ट को कोट करेंगे मैदे में। कोटिंग करते वक्त इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि चिकन ब्रेस्ट प्रॉपरली कोट हो जाए, क्योंकि अगर हम चिकन ब्रेस्ट को प्रॉपरली कोट नहीं करेंगे तो इस पर क्रम भी ठीक तरह से नहीं आएगा। इसको अब हम डिप करेंगे ठंडे पानी में। इसको अब दोबारा कोट करें मैदे में। पानी इसमें हमने ठंडा ही यूज़ करना है, नॉर्मल पानी हमने इसमें नहीं यूज़ करना है क्योंकि नॉर्मल पानी से आपको वो रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे जो ठंडे पानी से मिलेंगे। कोटिंग का ये प्रोसेस हमने दो बार करना है। पानी में हमने इसको दो बार डिप करना है और मैदे में हमने इसको तीन बार कोट करना है। यानी कि मैरिनेटेड चिकन ब्रेस्ट को सबसे पहले हम मैदे में कोट करेंगे, फिर ठंडे पानी में, फिर मैदे में, फिर ठंडे पानी में और लास्ट पे फिर से दोबारा मैदे के अंदर कोट करके रख लेंगे। इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए अब दूसरी चिकन ब्रेस्ट को भी हम कोट करके रख लेंगे। अब दूसरी तरफ एक पैन में ऑयल को हीट कर लें ताकि इसमें हम चिकन को डीप फ्राई कर लें। ऑयल जब फुली हीट हो जाए फिर इसमें शामिल करें चिकन ब्रेस्ट और लो फ्लेम पर इसको तीन से चार मिनट के लिए एक साइड से फ्राई कर लें। ज़्यादा देर हमें इसको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसको थोड़ी देर मैरिनेशन के लिए भी रखा था। चंद मिनट के बाद चिकन की साइड्स को चेंज कर लें और फिर इसको लो फ्लेम पर दोबारा फ्राई होने के लिए रख दें जब तक कि ये लाइट गोल्डन ना हो जाए।
चिकन जब फुली डीप फ्राई हो जाए, अब इसको निकाल लें। अब दूसरी साइड पर बंस को सेक लें। आप चाहें तो बर्गर बंस को सेकने के लिए पहले पैन पर थोड़ा सा ऑयल भी लगा सकते हैं, अदरवाइज़ इसको ऐसे ही ड्राई ही सेक लें। बंस को आप उतार लें। एक टिप हमेशा याद रखें कि बंस को बाहर वाली साइड से ना सेका करें, इस तरह से बंस इतने प्रेजेंटेबल नहीं लगते। अब हम बर्गर को असेंबल करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बर्गर बन पर लगाएं मायो। अब बन की दूसरी साइड पर लगाएं ketchup. It's totally up to your choice कि आपने केचप कौन सी यूज़ करनी है, आइदर टोमेटो या चिली गार्लिक सॉस। इस पर रखें आप सैलेड लीफ या लेटस लीव्स ऐड कर लें। मेरे पास यहाँ पे लेटस अवेलेबल नहीं थी, इसलिए मैंने यहाँ पे सैलेड लीफ यूज़ किए हैं, बट आइसबर्ग लेटस के साथ ये ज़्यादा अच्छा लगता है। इस पर अब रखें क्रिस्पी फ्राइड चिकन ब्रेस्ट। अब इस पर रखें चेडर चीज़ के स्लाइस। बर्गर की assembling is totally up to your choice. आप चाहें तो इसमें डबल चीज़ के स्लाइस भी ऐड कर सकते हैं, आप चाहें तो इसमें सॉसेस अपनी मर्ज़ी की ऐड कर सकते हैं, like thousand island sauce, barbecue sauce, any sauce you like. Last पर इनको फ्रेंच फ्राइज़ के साथ सर्व करें। रेसिपी अच्छी लगी हो तो don't forget to like, share, comment and subscribe my channel. Also don't forget to hit the bell icon ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।